Hello students, today we do revision, आज हम पुनरविती करेंगे आपने previous class में big small और tall short, long short इत्यादी आपने देखा था, इसका मतलब हमें comparison करना है, तो आप ये देख रहे हैं, picture put the correct sign for the big ones and cross for the small one, आपको सही का निशान बड़े पर और cross का निशान छोटे पर लगाना है, अब यहाँ देखे, यहाँ दो monkeys हैं, तो बड़ा कौन सा monkey है, bigger कौन सा है, ये है, तो it means हमारा big ones पर tick correct का लगेगा, और small ones पर cross का लगेगा, इसी तरीके से rest questions भी इसमें जो दिये वे आपको करने हैं, now second comparison tall and short, कौन सा बड़ा है, कौन सा छोटा है, tall पर आपको क्या करना है, tall means lumber, short means छोटा, आप ये देख रो, ये building बड़ी है, तो tall के लिए हम क्या लिखेंगे, टी लिखेंगे, और short के लिए क्या हम लिखेंगे, एस लिखेंगे, इसी तरीके से rest आप जो है comparison करोगे, very good, now we do long and short, long means lumber, short means छोटा, तो आपको क्या करना है, color करना है, blue for the long and red for the short, तो मेरे पास जो है, blue, blue है, तो मैं blue करूँगा color, ऐसे, यह हो गया आपका, long के लिए, and red one, red आपको color करना है, short के लिए, ओके, rest आप अपने से करोगे, now heavy and light, तो heavy means बड़ा, वजणदार, जादा वजण जिसका हो, और light, कम वजण, कम वजण, आप यह देख रहो, यहाँ दो वेहिकल्स हैं, तो बड़ी वेहिकल्स जादा वजण की होगी, और छोटे वेहिकल्स कम वजण की होगी, तो छोटे के लिए हम क्या करेंगे ब्लू कलर करना है यहाँ आपको ब्लू कलर करना है और बड़े के लिए आपको क्या करना है रेड कलर करना है ठीक है इसी तरीके से आप रेस्ट क्वेस्टिन्स इसमें करोगे Now More and Less More means ज्यादा Less means कम आप देख रहे हो थी एक्स है और टू एक्स है तो आप ये देखिए कि टू एक्स ज्यादा है या थी थी एक्स ज्यादा है ना तो तो थी ज्यादा होगा उसके लिए Am means more और जो कम होगा उसके लिए क्या Less means L आपको rest करने है आज आपके लिए इतने इसे करके आप वापस मेरे वाटसप पे इसकी कौपी सेंड करें गुडबाई